लें जनाब, इस एक लेक्चर के अंदर हम एक डेटा की ऐप बनाने वाले हैं जिसमें एक डेटा को डाउनलोड करेंगे, डेटा को अपलोड करने की सलाहियत भी रखेंगे and then we can create multiple kinds of plots inside Streamlit dashboard या Streamlit web app. Let's start with that. Screen आपके सामने हाजिर है और यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं कि हमारे पास तेरह नंबर फोल्डर के अंदर मैं यहाँ पे zero two underscore app underscore number two अपनी बनाने वाला हूँ और इस ऐप के अंदर मैं यहाँ पे लिखता हूँ ऐप डॉट पाई, ठीक है। तो ये मैंने एक फ़ाइल बना ली है। अब ऐप डॉट पाई के अंदर अब हमने अपना काम स्टार्ट करना है। मैं यहाँ पे लिखता हूँ import Streamlit as S T, ठीक है जी। फिर हमने import pandas as P D, numpy as N P और यहाँ पे मैटप्लॉटलिब भी हम कर लेते हैं, import matplotlib dot pyplot as P L T and then import seaborn as S N S. यहाँ पे हम देंगे ऐड टाइटल, टाइटल देते हैं अपनी ऐप को, which will be my second app की बजाय मैं इसको कर देता हूँ टिप्स डेटा या data analysis app, data analysis application, ठीक है जी। और S T dot sub header भी ऐड करता हूँ मैं यहाँ पे, जिसका मैं नाम देता हूँ this is a simple data analysis app created by at the rate codanics, ठीक है। तो यहाँ पे हमने इस तरीके से इसको ऐड कर दिया, राइट। अब यहाँ पे ऐड करने का सबसे बड़ा फ़ायदा ये होगा कि जब आप इस ऐप को रन करेंगे, which I can do now, let me see, run app dot py, जब आप इस ऐप को रन करेंगे then it will show you something like this, ठीक है। तो आपके पास ये ऐप बन गई है। अब इस ऐप के थ्रू अब हम अपना सारे का सारा काम जो है उसे स्टार्ट करने वाले हैं। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से इस ऐप के अंदर हम और भी मज़ीद लवाज़मात ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैं लिखता हूँ लोड द डेटा, ठीक है, और डेटा लोड करने से मैं यहाँ पे डी एफ लिख देता हूँ और P D dot read C S V. दूसरा काम ये है कि हम S N S dot load data set लिखें और यहाँ पे आयरस या कोई भी डेटा हम यहाँ पे दे दें। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे दे देता हूँ, अ, टिप्स, ठीक है। अब आप देखेंगे कि हमारे पास डी एफ के अंदर एक डेटा आ गया है, लेकिन what if we create a slider, या हम स्लाइडर के बजाय मल्टी, अ, सिलेक्ट बॉक्स ऐड करें विद मल्टीपल डेटा, ठीक है। और इसकी एग्जांपल मैं देता हूँ, मैं यहाँ पे कंट्रोल आई दबाता हूँ तो गिटहब कोपायलट आ जाएगा। Then I will say create a select drop down list to choose a data from multiple data sets available in sns.load data set such as iris, Titanic, tips. Also provide the button if user wants to upload his own data set. ठीक है, तो मैंने ये यहाँ पे इसको बता दिया। मेरी इंग्लिश में कुछ स्पेलिंग मिस्टेक्स भी हैं, कोई मसला नहीं है, तो गिटहब कोपायलट ये मेरे साथ ये अच्छा यहाँ पे काम करेगा। अगर आपके पास कोपायलट नहीं है, आप ब्लैक बॉक्स या कोडी, कोड आई यू एम की जो एक्सटेंशन हैं उसे इंस्टॉल कर सकते हैं, जो मैंने स्टार्ट में इस पूरे कोर्स के बताई थी, so that it will work for you. ठीक है, अब इसने जो मुझे ये काम यहाँ पे अपलोडर बताया है, नाउ यू कैन सी कि हमारे पास कुछ चीज़ें यहाँ पे आ चुकी हैं, and now we can see कि हमारे पास किस किस्म का काम यहाँ पे आ गया। अब थोड़ा सा, अ, काम जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा होने वाला है। कैसे, यहाँ पे देखिए, हमने एक ऑब्जेक्ट बनाया जिसका नाम है आयरस, टाइटैनिक एंड टिप्स। इसके अंदर तीन किस्म के डेटा सेट है, आयरस, टाइटैनिक एंड टिप्स का। मैं इसके अंदर डायमंड का भी रख लेता हूँ, which is a big data set, diamonds, और ये चार डेटा सेट हो गए। फिर हम सिलेक्ट बॉक्स बनाते हैं। सिलेक्ट ए डेटा सेट की ब-, अंदर हम बजाय इसके कि हम कोई इन्फॉर्मेशन दें, हम सीधा ऑब्जेक्ट का नाम रख देते हैं। इसका मतलब है कि जब हमने ये ऑब्जेक्ट का नाम रखा, अब वो सिलेक्ट बॉक्स के अंदर हमारे पास ये वाली ऑप्शंस मौजूद होंगी। ठीक है, अब ये तो हो गया हमारा सिलेक्ट बॉक्स। अब अगले कोड पे हम बाद में जाते हैं। मैं इसको आपको शो करवाता हूँ। ऑलवेज री रन पे क्लिक करके नाउ यू कैन सी कि हमारे पास यहाँ पे टाइटैनिक का डेटा भी है, आयरस का भी है, टिप्स का भी है एंड डायमंड्स का भी है। So now we can actually select a data set. दूसरी ऑप्शन हम यहाँ पे अपलोड भी कर सकते हैं सी एस वी और एक्स एल एस एक्स भी। कैसे, उसको अब देखते हैं। उसके लिए हमने यहाँ पे कोड ऐड किया है, load the selected data set. If selected data set is equal to iris, then D F ये वाला फंक्शन रन कर दो। अगर वो नहीं है तो टाइटैनिक वाला कर दो, अगर वो नहीं है तो टिप्स वाला फंक्शन रन कर दो, अगर वो भी नहीं है, मैं यहाँ पे फिर एलिफ लगाता हूँ, डायमंड्स का डेटा सेट जो है उसे लोड कर दो। तो ये क्या करेगा, df के अंदर वो सारी की सारी चीज़ों को ऐड कर देगा जो हम ऊपर से सिलेक्ट करेंगे। तो हमारे पास एक ऑब्जेक्ट आएगा df, ठीक है, df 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 होते होते यहाँ पे आ जाएगा। अब यहाँ पे अगर हमारे पास अपलोडर कोई अपना फाइल अपलोड करना चाहता है CSV या XLSX की, we also provided this button there, ठीक है। If uploaded file is not none, then आपने क्या करना है, उस फाइल को रीड कर लेना है, ठीक है। यानी कि अगर उसने अपलोड किया है तब वो फाइल रीड होगी, अगर नहीं किया तो वो डेटा ही आगे चलेगा, सही है। सो हमारे पास एक ऑब्जेक्ट आ जाएगा इसके बाद, ये फंक्शन करने के बाद, जो हमारे पास df के अंदर स्टोर हो जाएगा। Now we can create different kind of data set. यहाँ पे हम उस डेटा सेट को डिस्प्ले भी कर सकते हैं, सिंपली हम df dot head के थ्रू उसको डिस्प्ले करते हैं। मैं कंट्रोल एस दबाता हूँ, नाउ यू विल सी कि कोई भी आप डेटा सेट सेलेक्ट कर लें, वो नीचे उसका हेड आ जाएगा ऑटोमेटिकली, सही है। लुक, आपके पास नीचे उस डेटा सेट का हेड आ रहा है, ठीक है। और इसको आप जूम भी कर सकते हैं, सर्च भी कर, सॉरी सर्च भी कर सकते हैं, नॉट जूम, और यहाँ पे आप इसको फुल स्क्रीन में भी लेके आ सकते हैं। So you can actually view the data और उसके कॉलम वाइज उसको देख भी सकते हैं और उसको यहाँ से आप व्यू भी कर सकते हैं, कॉपी भी कर सकते हैं। You can do a lot of things. यहाँ पे क्लिक करेंगे तो उसे डाउनलोड एज CSV भी कर सकते हैं, ठीक है, which I am not going to do at this moment. यहाँ तक क्लियर होगी जी बात आपको। तो ये हमारे पास एक डेटा सेट आ गया, राइट। अब हम इस डेटा सेट में से कोई भी डेटा सेट जो है वो चूज कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल टाइटैनिक का, और यहाँ पे मैं टिप्स का data set for example choose कर लेता हूँ, ठीक है। अब हमने क्या करना है, हमने ऐप के अंदर एक और फंक्शनैलिटी ऐड करने वाले हैं कि बजाय, अच्छा अगर हम हेड लगाते हैं तो हमारे पास डेटा पूरा पांच रोज आती हैं, अगर हेड नहीं लगाते पूरे डेटा सेट को हम राइट डाउन करते हैं तो हमारे पास इस तरीके से पूरा डेटा आ जाता है। लुक, आपके पास इस तरीके से स्क्रोलेबल फॉर्म के अंदर डेटा आ जाएगा। अगर आप हेड नहीं लगाते पूरे का पूरा डेटा यहाँ पे डिस्प्ले करते हैं। And that's a good option by the way कि आपका डेटा एक स्क्रोलेबल फॉर्मेट के अंदर आ गया। तो मैंने हेड नहीं लगाया, हेड इसका मैंने रिमूव कर दिया। Now I can display the data like this. तो मेरे पास एक डेटा मौजूद है, ठीक है। नाउ अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, उसकी शेप को प्रिंट करेंगे, ठीक है, और हम लिखेंगे कि डेटा की शेप ये है, ठीक है। या हम ये कह सकते हैं display the number of rows and columns from the selected data. और उसके लिए सिंपल आप क्या करेंगे, df और उसकी शेप बता देंगे, नंबर ऑफ रोज आ जाएगा, फिर आप बताएंगे तो नंबर ऑफ कॉलम्स उसके आप लिख सकते हैं, ठीक है। Then you can also अगर आप इसको व्यू करना चाहते हैं आप बार बार देख सकते हैं। यहाँ पे 244 नंबर ऑफ रोज हैं, 7 नंबर ऑफ कॉलम्स हैं और हमने टिप्स का डेटा लिया था। टाइटैनिक का सिनेरियो टोटली डिफरेंट होगा एंड देन हमारे पास डायमंड का टोटली डिफरेंट है, ये बहुत बड़ा डेटा सेट है, ठीक है। So this is how you can actually do the things, right. अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे लिखेंगे डिस्प्ले द शेप हमने कर ली, now display the column names of selected data, ठीक है, विद देयर डेटा टाइप। अब हमने क्या करना है, सिलेक्टेड डेटा जो हमारा है उसके नेम्स हमने प्रिंट किए और उनकी डेटा टाइप हमने प्रिंट कर दी। तो सिंपली हमारे पास D F dot data type जब हम लिखेंगे तो वो वाली कमांड हमारे पास एक ही काफ़ी होगी। तो मैंने उसको रन करके यहाँ पे सेव किया and now here you can see कि मेरे पास इस तरीके से 4 कॉलम है तो उनकी डेटा टाइप आ गई आयरस में। टाइटैनिक में अगर मैं जाता हूँ तो ये आ गए जी टाइटैनिक के डेटा की पूरी के पूरे फॉर्मेट और डेटा टाइप, और यहाँ पे टिप्स के डेटा की अगर करूँगा तो उसकी आ गई हमारे पास। So this is how you can actually create, और आप इसको ड्रैग भी कर सकते हैं। So it's totally up to you, right. हमने अब ये भी काम कर लिया, डेटा की टाइप भी देख ली। Now we have to write a function to find null values. Print the null values if those are greater than 0. तो हमारे पास क्या आएगा, if df dot null dot sum dot sum is greater than 0, तो हमारे पास क्या आएगा जनाब, S T dot write null values D F dot is null dot sum. इस तरीके से हमारे पास आ जाएगा और ये हमारे पास प्रिंट कर देगा कि नल वैल्यूज़ हैं या नहीं है किसी डेटा सेट में। मैं देखता हूँ इसमें थोड़ी सी मुझे मिस्टेक लग रही है। हमारे पास जनाब टिप्स के डेटा में कोई नल वैल्यूज़ नहीं है, टाइटैनिक के डेटा के अंदर नल वैल्यूज़ हमारे पास हैं जी 177 एज में है, 2 इम्बार्क में और 688 डेक में है। सो नाउ वी नो, ठीक है। लेकिन मैं चाहता हूँ सिर्फ वही कॉलम प्रिंट हों जिनकी वैल्यूज़ हमारे पास ग्रेटर देन 0 हैं। तो मैं यहाँ पे उसको लिख लेता हूँ। अ, अब हम देखते हैं कि जी नल वैल्यू, यहाँ पे मैं इसको डॉट सॉर्ट वैल्यूज़ और असेंडिंग फॉल्स इसको कर देते हैं। लेट्स सी अगर ये अब काम करता है हमारे पास तो। अब हमारे पास जिसकी नल वैल्यू सबसे ज़्यादा होंगी वो ऊपर आएंगे और जिनकी नहीं है वो नीचे आ जाएंगे, ठीक है। So this is how you can create a column based on the null values, a data frame, something like this, ठीक है जी। तो यहाँ पे छः सौ अठाठ, छः सौ अठासी, अ, अठासी हमारे पास वैल्यूज़ जो हैं उसकी हैं। नल वैल्यूज़ आ गई।
अब हम क्या कर सकते हैं, बेबहा काम कर सकते हैं, ठीक है। सो हम यहाँ पे पहला काम ये करेंगे कि the summary statistics of the selected data हम वो प्रिंट कर सकते हैं। एंड, uh, उसके लिए हमें क्या करना होगा आपको भी पता है, summary statistics D F dot describe, और हमारा डी एफ वही डेटा है या जो हम यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं या हम यहाँ से देख रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल मैंने ये लिखा तो ये मेरे पास समरी स्टेटिस्टिक्स यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है, काउंट, मीन लेंथ और सो एंड सो फोर्थ। अब यहाँ पे देखें जनाब, आपके पास पूरी की पूरी समरी स्टेटिस्टिक्स इस तरीके से आ गई है और ये नल वैल्यूज थी जो मैं आपको पहले बता रहा था। यहाँ तक आपको क्लियर हो गया किस तरीके से हमारे पास पूरी की पूरी ऐप जो है वो काम कर रही है। अब हम क्या काम करते हैं, यहाँ पे select the specific columns for X और Y axis from the data set and then also select the plot type to plot the data. अब मैंने एक यहाँ पे छोटी सी चीज़ ये लिखी है कि हमने यहाँ पे सबसे पहले तो डी एफ कॉलम्स जितने भी हैं ना किसी भी डेटा सेट के, वो हमने सेलेक्ट करने एक्स और वाई एक्सिस पे क्या आएगा, and then we have to select the plot type, line बनानी है, स्कैटर, बार, हिस्ट, बॉक्स या कुछ भी हमने जो बनाना है उसकी प्लॉट टाइप, एंड then उसके बाद हम प्लॉट टाइप को यहाँ पे प्लॉट करेंगे। और उसको प्लॉट करने के लिए आपके पास बेसिकली डेटा को प्लॉट करने के लिए एस टी डॉट प्लॉट की टाइप होती है। If plot type is line then you have to create X और वाई एक्सिस का लाइन चार्ट। अगर प्लॉट टाइप स्कैटर है तो आपने एक्स और वाई एक्सिस का स्कैटर बना देना है। अब अगर आपके पास प्लॉट टाइप बार है तो आपने एक्स और वाई एक्सिस का प्लॉट टाइप वो बना देनी है। अगर आपके पास प्लॉट टाइप हिस्ट है तो आप क्या करेंगे, एक्सिस का ही, एक एक्सिस का ही हिस्ट प्लॉट बनाएंगे, ठीक है। और अगर आपके पास प्लॉट टाइप बॉक्स आ रही है तब भी आपके पास एक ही एक्सिस का प्लॉट बन सकता है या दो का भी आप बना सकते हैं। अब आपके पास अगर के डी ई है तो के डी ई का भी प्लॉट आप डिफरेंट अपनी मर्जी से बना सकते हैं। सो ये बेसिकली आपके पास जो प्लॉट टाइप आती है, you can actually use that by selecting each of the data set जो यहाँ पे आपके पास है, ठीक है। सो आपने क्या करना है, अगर आप कोई भी प्लॉट टाइप सेलेक्ट करेंगे तो वो प्लॉट आपके पास यहाँ पे आ जाएगा, ये लाइक दिस, ठीक है। अब हम देखते हैं कि ये हमारे पास कैसे बनते हैं। मैं यहाँ पे आपको ऐप के ऊपर ले जाता हूँ। मैंने यहाँ पे सिलेक्ट किया है sepal length and sepal width, ठीक है। और हमारे पास यहाँ पे लाइन प्लॉट हमने बनाना चाहा, स्कैटर भी बना सकते हैं, लाइन भी बना सकते हैं। मैं इसको दोबारा से रिफ्रेश करता हूँ। आयरस को हमने सेलेक्ट किया है और यहाँ पे सेपल लेंथ और सेपल विड्थ के अंदर हमने लाइन प्लॉट बनाया। स्कैटर भी बना सकते हैं और हम बार को अगर देखें तो इस तरीके से बनेगा because our X axis and Y axis should be different. तो हमने जैसे इसको दोबारा से सिलेक्ट किया तो हमारे पास एक्स और वाई एक्सिस ऊपर उसके फर्दर बन रहे हैं, ठीक है। यानी कि इसका मतलब है there is something wrong in the coding. हम एक प्लॉट बनाते हैं वो उससे बन के अगले वाला उसी को अपडेट कर रहा होता है, ठीक है। So we need to check that. By the way हम यहाँ पे अगर डेटा कोई और सेलेक्ट कर लें, फॉर एग्जांपल टाइटैनिक सेलेक्ट कर लें, so now we can say survived का कॉलम, या हम एक्स एक्सिस पे रख लेते हैं सर्वाइव्ड, वाई एक्सिस पे रख लेते हैं एज, और हम यहाँ पे इनका एक बार प्लॉट बनाना चाहते हैं, ठीक है। तो ये हमारे पास एक्स एक्सिस का सर्वाइव्ड, ये कोई सेंस नहीं बना रहा। सो अगर हम यहाँ पे फेयर को रख लें और यहाँ पे हम बनाएं scatter plot, still this is something, uh, something is going wrong here, I can assure that. Fare अगर हम रखते हैं वाई एक्सिस पे और एक्स एक्सिस पे सर्वाइव्ड रखते हैं, then this is wrong. Sex रखते हैं, so streamlit column for rendering the chart contains too many values. Okay, now I understood. हमारे पास जो एक प्लॉट बन रहा है ना, उसके ऊपर ही अगला जो है वो हमारे पास प्रिंट होके आ रहा है, and that's not right thing. तो हमें इसको करेक्ट करना होगा। बाय द वे दूसरी चीज़ ये है कि आप बजाय इसके कि ये मल्टीपल प्लॉट यहाँ पे बनाना स्टार्ट कर दें, you can actually do your own plotting और आप अपने कॉलम्स की बेस पे प्लॉट कर सकते हैं चीज़ों को, ठीक है। तो उसके लिए सिंपली एक पेयर प्लॉट भी इनफ होता है। तो अगर मैं इन सारे के सारे कोड को यहाँ से ख़त्म करूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं simply display the correlation matrix कर लूँ या पेयर प्लॉट कर लूँ, तो हमारे पास डी एफ कोर पूरे का पूरा आ जाएगा। लेट्स सी, लेकिन डी एफ कोर सिर्फ उसी का बनेगा। ये जो कोड है, मैं वो सारे के सारे जो कोड था वो मैंने यहाँ से ये रिमूव कर दिया because there were many plots which doesn't make sense, और इसको हम रिजॉल्व करते हैं। बट बिफोर दैट जो बेस्ट स्ट्रेटजी होगी वो कोई भी आप डी एफ का कोर निकाल सकते हैं, ठीक है। ओके, डी एफ बल्कि इसका पेयर प्लॉट बनाते हैं, क्रिएट अ पेयर प्लॉट।
लें जनाब, तो ये एक पेयर प्लॉट जो है हमारे सामने है। ये हम कैसे बनाए हैं आपको भी दिखाया कि एक कोड के थ्रू ही सारे के सारा पेयर प्लॉट बन सकता है। अगर पेयर प्लॉट के अंदर कोई प्रॉब्लम हो then you can not create. For example अगर कोई स्पेसिफिक कोई मसला हो, ये आयरस के अंदर एक पेयर प्लॉट जो है हमारा इस तरीके से बन सकता है, राइट। सो स्पीशीज़ हमने कलर में दे दी है, बाकी यहाँ पे आ रहा है। हम इसी प्लॉट को यहाँ पे टाइटैनिक के साथ भी बना सकते हैं, लेकिन now it's giving us the error कि हमारे पास यहाँ पे स्पीशी का कॉलम नहीं है। So there is something wrong again, we will resolve that. यहाँ पे वो कह रहा है स्पीशी का कॉलम नहीं है, और डायमंड में भी कह रहा है कि हमारे पास स्पीशी का कॉलम नहीं है। सो हम आयरस के डेटा सेट पे बनाते हैं, then it's working fine. What could be the reason, let's see. क्योंकि हमने पेयर प्लॉट के अंदर कलर जो है वो स्पीशीज़ के थ्रू दिया हुआ है। सो अगर हम स्पीशीज़ को निकाल ही दें और डीएफ को ही रखें, लेट्स सी नाउ, अब आपके पास कोई कलर नहीं होगा लेकिन प्लॉट ज़रूर आएगा। फॉर एग्जांपल टाइटैनिक के अंदर अगर हम देखें तो आपका पेयर प्लॉट बन जाएगा, but it will take some time क्योंकि प्रोसेसिंग बहुत हैवी किस्म की हो रही है बैक एंड के ऊपर, ठीक है। आप डायमंड का ना ही बनाइएगा क्योंकि डायमंड का पेयर प्लॉट बनाने के लिए अच्छा खासा टाइम लगेगा, and these kind of plots take a lot of time as well, ठीक है। अच्छा, तो ये हमारे पास एक पेयर प्लॉट बन जाता है which, uh, you can select actually. और यहाँ पे अगर हम पेयर प्लॉट के बाद यहाँ पे कहूँ मैं select the column to be used as hue in pair plot, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हैं, डी एफ कॉलम्स को सिलेक्ट करके comma hue is equal to hue column. So ये एक काम मैंने ऐड किया है इसके अंदर which I can show you now. मतलब ये आयरस का हमारे पास डेटा है जिसका पेयर प्लॉट बन रहा है और हम इसको स्पीशी की बेस पे कलर कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने कलर की एक कमांड लगा दी कि आप कोई भी कॉलम सेलेक्ट करें उसकी बेस पे कलर कर दें। जैसे कि अब टाइटैनिक का हमारे पास पेयर प्लॉट बन रहा है, then I can click on survived column, तो ये हमारे पास उसकी बेस पे कलर्ड हो के प्लॉट आ जाएगा। Still it, it, it will show you something, लेकिन एट द एंड ये प्लॉट इस तरीके से आप प्रिंट कर सकते हैं, सर्वाइव्ड येस और नो का। फिर आपके पास टिप्स का कॉलम है, टिप्स का डेटा है। टिप्स के डेटा को अगर आपने, अ, मेल या फीमेल की बेस पे कलर करना है यू कैन डू दैट, या आपने किसी और बेस पे करना है you just click here day की बेस पे, तो ये आपका पूरा पूरा वैसा कलर हो जाएगा। टाइम की बेस पे भी आप कर सकते हैं।
And then you can also put size. Continuous value भी आप रख सकते हैं और आप डिस्क्रीट वैल्यूज भी रख सकते हैं। So this is how you can create a kind of app, uh, based on different kind of things, जिसकी बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हमारे पास किस तरीके से डेटा जो है वो यहाँ पे प्रिंट हो रहा है, राइट। अब ज़ाहिर बात है आप जितना गुड़ डालेंगे उतना मीठा होता जाएगा, but you need to be very careful about the plot type, ठीक है। ओके, अब हम हीट मैप भी बना सकते हैं इसी के अंदर ही, और हीट मैप के लिए आपको सिंपली वही काम करना होगा जो हमने पहले किया है कि आप यहाँ पे, अ, अपना कोरिलेशन मैट्रिक्स पहले बनाएंगे, और कोरिलेशन मैट्रिक्स सिर्फ बनता है कॉलम, उन कॉलम्स का जिनका आपके पास न्यूमेरिक डेटा होता है, ठीक है। सो हम सिर्फ और सिर्फ कोरिलेशन मैट्रिक्स बनाएंगे उन कॉलम्स का जिनका न्यूमेरिक डेटा है। So select the columns which are numeric and then create a core matrix. So यहाँ पे, अ, आप देख रहे हैं कि हमने यहाँ पे कॉलम सेलेक्ट कर ली हैं जो हमारे पास न्यूमेरिक कॉलम है, और उन्हीं का हम कोरिलेशन मैट्रिक्स जो हैं उसे बनाना चाह रहे हैं। एंड लेट्स सी हमारे पास ये किस तरीके से हीट मैप उसका बनता है या नहीं बनता। अगर हमारे पास कोई कॉलम ख़राब होगा या कोई मसला होगा देन वी विल सी। तो मैंने यहाँ पे टिप्स के डेटा के बजाय आर एस का डेटा रखा, आयरस का डेटा, और हमने यहाँ पे पेयर प्लॉट जो स्पीशी की बेस पे बनाया था वो तो बन गया। And then axis object has no attribute save fig, तो there is something wrong in the code. मैं कोड दोबारा चेक करता हूँ यहाँ पे क्या मसला है। सो हम यहाँ पे बना रहे हैं heat map, S N S dot heat map core matrix का, डी एफ का dot core, annotation and cool warm वगैरह को हम यहाँ से रिमूव कर देते हैं for now. Let's see, let me add that comment जो हमें एरर दे रहा है। सो हम अंदाज़ा लगाते हैं अभी कि ये क्या मसला है। हम कोई भी फिगर तो सेव ही नहीं कर रहे ना। सो ये हमें कह रहा है कि pair plot save fig, pair plot P N G, S T dot image, नहीं, दिस इज़ नॉट गुड। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे बजाय इसके सी बॉन को यूज़ करें, एस टी डॉट प्लॉटली चार्ट्स और प्लॉटली के थ्रू बनाने की कोशिश करते हैं। लेट्स सी, इसमें अब एरर आ रहा है, द फिगर और these columns have some errors. Okay, वो डिक्शनरी डिमांड कर रहे हैं।
Go figure, go heat map. Yes, तो हमारे पास अब इस तरीके से हीट मैप या आपके पास जो कोरिलेशन मैट्रिक्स है प्लॉटली के थ्रू वो बन चुका है, which you can look here. और अगर आप कोई और कॉलम सेलेक्ट करेंगे, से फॉर एग्जांपल मैं टिप्स का कॉलम सेलेक्ट करता हूँ, then it will create a heat map based on the tips column. So tips का जो डेटा है उसकी बेस पे हमारे पास यहाँ पे हीट मैप भी बन गया। सो बेसिकली ये काम सारा बताने का मकसद ये है कि आप अपनी ऐप्स को जितना भी वाइब्रेंट करना चाहें आप कर सकते हैं। और अब हम देखेंगे एक प्रॉम्प्टिंग के थ्रू आप किस तरीके से ऐप बना सकते हैं एंड विद इन फ्यू सेकेंड आपकी पूरी की पूरी ऐप किस तरीके से क्रिएट हो सकती है। And believe me this is going to, uh, actually help you a lot अगर आप चैट जी पी टी फोर या चैट जी पी टी का जो लेटेस्ट वर्जन है उसे इस्तेमाल कर रहे हैं और साथ में आपको पता है कि streamlit कैसे काम करती है, देन द नेक्स्ट लेक्चर जो भी आने वाला है उसके अंदर आप देख पाएंगे कि streamlit का बहुत बड़ा कारनामा आप कर सकते हैं अगर आप चैट जी पी टी को अच्छे से यूज़ करें। And I am gonna show you that one. ये ऐप मैं यहीं पे रोकता हूँ। अब आपने इसके अंदर और भी चीज़ें ऐड करनी है, आपने अपनी मर्ज़ी से चीज़ों को प्रैक्टिस करना है, अपना डेटा भी अपलोड करके देख सकते हैं कितनी किस्म के प्लॉट बन सकते हैं, and you can do a lot of other things. लेकिन नेक्स्ट ऐप के अंदर कुछ और भी डिफरेंट हम करने वाले हैं। क्या ख्याल है, करें फिर स्टार्ट? लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक नहीं किया आपने, दैट विल हेल्प अस।